नमस्कार, मैं Sunita Bishnoi, assistant professor history, MS college Bikaner. प्रिय बच्चों, आज हम गुलाम वंश के शासक इल्तुतमिश का अध्ययन करेंगे, जिसका कालक्रम 1210 से 1236 के मध्य माना जाता है। सबसे पहले हम देखेंगे कि इल्तुतमिश का प्रारंभिक जीवन कैसा रहा। इल्तुतमिश दिल्ली के प्रारंभिक सुल्तानों में प्रमुख स्थान रखता है। वह इल्बारी तुर्क था। उसके पिता आलम खां इल्बारी जनजाति का एक प्रमुख सरदार था। इल्तुतमिश बचपन से कुशाग्र बुद्धि का बालक था। उसका पिता अपने सभी पुत्रों में से उसे सबसे अधिक स्नेह देता था, इसलिए उसके अन्य भाई उससे ईर्ष्या करने लगे। एक दिन उसके भाइयों ने उसे बुखारा ले जाकर दास के रूप में बेच दिया। बुखारा से वह गजनी और फिर बगदाद ले जाया गया। बगदाद में वह सूफियों के संपर्क में आया और सूफी संतों के विचारों से इल्तुतमिश अत्यधिक प्रभावित होता है। गजनी में दासों के बाजार में एक दिन मोहम्मद बिन गोरी की नज़र उस पर पड़ती है। वह इल्तुतमिश से अत्यधिक प्रभावित होता है, परंतु व्यापारी से मूल्य पर मतभेद होने के कारण सुल्तान ने इल्तुतमिश को गजनी के बाजार में बेचने पर प्रतिबंध लगा दिया। बाद में जब कुतुबुद्दीन ऐबक ने इल्तुतमिश को खरीदने की इच्छा प्रकट की तो सुल्तान ने दासों के व्यापारी को आज्ञा दी कि वह इल्तुतमिश को दिल्ली ले जाएं। दिल्ली में ही कुतुबुद्दीन ऐबक ने उसे अपने दास के रूप में खरीदा। दिल्ली में इल्तुतमिश बहुत जल्दी ऐबक का विश्वास पात्र बन जाता है। उसे सर जानदार यानी कि शाही अंगरक्षकों का सरदार नियुक्त किया जाता है। इल्तुतमिश की प्रशासनिक क्षमता से प्रभावित होकर कुतुबुद्दीन ने उसे अन्य प्रशासनिक पद भी सौंपे। उसे अमीर शिकार का पद दिया गया। 1200 ईस्वी में वह ग्वालियर नगर का अमीर बना। उसके बाद में उसे क्रमशः ग्वालियर, बरन और बदायूं के इक्तादार के रूप में भी कार्य किया। सुल्तान मोहम्मद गोरी ने जिस समय खोखरों के विरुद्ध अभियान किया, इल्तुतमिश भी कुतुबुद्दीन ऐबक के साथ सुल्तान की सेवा में पहुंचा। उसकी असाधारण वीरता से मोहम्मद गोरी अत्यधिक प्रभावित होता है और उसे दासता से मुक्त करने का आदेश दिया जाता है। इस आदेश के फलस्वरूप 1205 ईस्वी में इल्तुतमिश को ऐबक ने दासता से मुक्त कर दिया और उसके बाद में उसे बदायूं का प्रशासक नियुक्त किया। ऐबक ने अपनी एक पुत्री का विवाह भी उसके साथ में कर दिया। अब हम देखते हैं कि किन परिस्थितियों में इल्तुतमिश का राज्यारोहण हुआ। कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु के पश्चात अव्यवस्था की स्थिति में लाहौर के अमीरों यानी कि जो अधिकारी थे उन्होंने आराम शाह को सुल्तान घोषित कर दिया। इधर दिल्ली के सरदारों ने इल्तुतमिश को आमंत्रित किया। इल्तुतमिश ऐबक का दामाद था और ऐबक की मृत्यु के समय वह बदायूं, जो कि उत्तर प्रदेश में है, एक महत्वपूर्ण प्रांत हुआ करता था, उसका प्रशासक नियुक्त था।
इस स्थिति में आराम शाह और इल्तुतमिश के बीच में युद्ध की लड़ाई होती है, जिसमें इल्तुतमिश को विजय के पश्चात सत्ता मिलती है और वह सत्तासीन होता है। इल्तुतमिश इल्बारी तुर्क था तथा शमशी वंश का था। इल्तुतमिश को दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। हालाँकि दिल्ली सल्तनत का संस्थापक तो कुतुबुद्दीन ऐबक है, परंतु वास्तविक सुल्तान इल्तुतमिश को माना जाता है। इल्तुतमिश ने पहली बार दिल्ली को सल्तनत की राजधानी बनाया। इससे पहले ऐबक के समय सल्तनत की राजधानी लाहौर हुआ करती थी। अब हम देखेंगे कि इल्तुतमिश के शासक बनने के पश्चात उसके सामने कौन-कौन सी समस्याएँ आई। यद्यपि इल्तुतमिश बिना किसी विशेष कठिनाई के सुल्तान बन गया, परंतु उसके समक्ष अनेक कठिनाइयाँ थी। उसकी स्थिति अत्यंत ही नाजुक बनी हुई थी। इल्तुतमिश के तीन प्रमुख प्रतिद्वंदी थे, गजनी में यल्दोज, सिंध में कुबाचा तथा बंगाल में अली मर्दान। उसकी दूसरी सबसे बड़ी समस्या थी राजपूत शासक, जो पुनः दिल्ली सल्तनत को चुनौती दे रहे थे। कालिंजर और ग्वालियर पहले से ही तुर्कों के हाथ से निकल चुके थे। नवस्थापित राज्य को मंगोल आक्रमण का भी खतरा पैदा हो गया था। इल्तुतमिश की आंतरिक स्थिति भी असंतोषजनक थी। तुर्की अमीरों का एक वर्ग, मुइजी और कुतुबी जो अमीर वर्ग था, वह इल्तुतमिश का विरोध कर रहा था। राज्य की आंतरिक स्थिति भी चिंताजनक थी। प्रशासनिक व्यवस्था पूरी तरह नष्ट हो चुकी थी। संक्षेप में यह कहा जा सकता है कि नवस्थापित तुर्की सल्तनत विनाश की कगार पर खड़ा था। इसकी सुरक्षा एक दृढ़ निश्चयी एवं साहसी व्यक्ति ही कर सकता था। इल्तुतमिश ने इस कार्य को पूरा किया। इसी कारण अनेक विद्वान भारत में तुर्की सल्तनत का वास्तविक संस्थापक इल्तुतमिश को मानते हैं। अब हम देखेंगे कि इल्तुतमिश ने अपने साम्राज्य को सुदृढ़ता प्रदान करने के लिए क्या-क्या कार्य किया। इल्तुतमिश 1210 से 1236 ईस्वी तक गद्दी पर बना। इस अवधि में उसने अनेक विरोधियों की शक्ति को समाप्त करके अपनी स्थिति को सुदृढ़ करने का कार्य किया। दूसरे चरण के तहत उसने मंगोल आक्रमणकारियों से राज्य की सुरक्षा की तथा तीसरे चरण के तहत उसने अपनी शक्ति का विस्तार किया तथा प्रशासनिक संगठन पर ध्यान दिया। पहले चरण में हम देखते हैं कि इल्तुतमिश ने गोरी के अन्य प्रतिद्वंदियों या जो प्रतिनिधियों से प्राप्त चुनौती का सामना किस प्रकार किया। इल्तुतमिश को सत्ता प्राप्ति के तुरंत बाद गोरी के प्रतिनिधि यलदोज, जो कि गजनी क्षेत्र में प्रभावशाली था, कुबाचा, जिसका कि राज्य सिंध व मुल्तान क्षेत्र पर था, से चुनौती मिली, परंतु इल्तुतमिश ने दोनों को परास्त करके 1220 ईस्वी तक दिल्ली को इनके हस्तक्षेप से मुक्त करवा लिया। अब दूसरे चरण में हम देखते हैं कि इल्तुतमिश को मंगोल आक्रमण का सामना करना पड़ा, जो कि 1221 ईस्वी में होना था। तत्कालीन मंगोल नेता चंगेज़ खां ख्वारिज्म के अंतिम शासक जलालुद्दीन मंगबर्नी का पीछा करते हुए सिंध तक पहुँच गया था। यहाँ पहुंचकर जलालुद्दीन ने इल्तुतमिश से शरण मांगी। इसी समय चंगेज़ खां अपना एक राजदूत इल्तुतमिश के पास में भेजता है और कहलवाता है कि वह मांगबरनी की शरण न दे, न ही उसकी किसी प्रकार से सहायता करे। इल्तुतमिश चंगेज़ खां के भय से मांगबरनी को शरण नहीं देता है और उसको अपने दूत के माध्यम से ये कहलवा कर भेज देता है कि भारत की जलवायु आपके रहने के लिए अनुकूल नहीं है, अतः आप यहाँ से चले जाएँ। इस प्रकार वह सूझबूझ से अपने राज्य को मंगोल आक्रमण के भय से बचा लेता है। अब हम देखते हैं कि तीसरे चरण के तहत उसने अपने सैनिक अभियानों से अपने साम्राज्य को स्थायित्व प्रदान किया और उसको सुदृढ़ता दी। सबसे पहले उसने बंगाल व बिहार पर विजय प्राप्त की। अपने प्रतिद्वंदियों का सफाया कर और मंगोल आक्रमणकारियों के संभावित आक्रमण से मुक्त होकर इल्तुतमिश ने अपना सारा ध्यान अपने साम्राज्य के विस्तार एवं सुदृढ़ीकरण की तरफ़ लगाया। सबसे पहले उसने बंगाल की तरफ़ ध्यान दिया। ऐबक की मृत्यु के पश्चात फैली अव्यवस्था का लाभ उठाकर खिलजी सरदार अली मर्दान ने अपनी स्वतंत्र सत्ता स्थापित कर ली थी। बाद में अली मर्दान की हत्या कर एवज खिलजी बंगाल का शासक बन बैठा। उसने गयासुद्दीन की उपाधि धारण की एवं अपना प्रभाव बढ़ाने लगा। उसने बिहार में अपनी शक्ति का विस्तार किया तथा जाजनगर, तिरहुत, बंग और कामरूप के राज्यों से कर वसूल किया। इल्तुतमिश के लिए उसे दबाना आवश्यक हो गया। इल्तुतमिश ने 1225 ईस्वी में दक्षिण बिहार पर आक्रमण करके मलिक जानी को वहां का सूबेदार नियुक्त किया। हिसामुद्दीन ने सल्तनत की अधीनता स्वीकार कर ली और युद्ध का हर्जाना तथा वार्षिक कर देने का वादा किया। इल्तुतमिश के वापस जाते ही हिसामुद्दीन ने पुनः अपनी स्वतंत्रता की घोषणा कर दी तथा मलिक जानी को बिहार से भगा दिया। अब इल्तुतमिश ने अपने पुत्र नासिरुद्दीन महमूद को बंगाल पर आक्रमण करने का आदेश दिया। 1226 ईस्वी में महमूद ने लखनौती पर आक्रमण करके हिसामुद्दीन को मार डाला। महमूद बंगाल का मुक्ता मुक्ता यानी बड़ी अक्ता का स्वामी या प्रांतीय गवर्नर।
नियुक्त किया गया। महमूद की मृत्यु के पश्चात पुनः लखनौती में विद्रोह होता है। अतः 1230 ईस्वी में इल्तुतमिश ने बंगाल पर आक्रमण किया और वहाँ पर शांति व्यवस्था स्थापित की। बंगाल व बिहार से निपटने के पश्चात इल्तुतमिश राजपूत राज्यों की ओर मुखातिब होता है। इल्तुतमिश ने अब राजपूतों की तरफ अपना ध्यान दिया। राजपूतों के हौसले पहले की तरह बढ़ गए थे। उन्होंने कर देना बंद कर दिया था तथा अपनी स्वतंत्रता की घोषणा कर दी थी तथा वे तुर्कों की सत्ता समाप्त करने का प्रयास कर रहे थे। इन विद्रोही राजपूत राज्यों में चंदेल, प्रतिहार, चौहान इन पर अपनी अधिसत्ता पुनः स्थापित करना आवश्यक था। अतः राजपूत राज्यों को परास्त करने की योजना बनाई गई। इल्तुतमिश ने 1226 ईस्वी में रणथंभौर और 1227 में मंडोर पर विजय हासिल की। उसके बाद में उसने अजमेर, जालोर, बयाना, नागौर, ग्वालियर इत्यादि राज्यों पर अधिकार कर लिया। 1233 ईस्वी में उसने कालिंजर पर भी आक्रमण किया और सफलता पाई। राजपूत राज्यों से निपटने के बाद में उसने अपना ध्यान दोआब की तरफ किया। दोआब की स्थिति भी असंतोषजनक थी। सल्तनत में व्याप्त अव्यवस्था का लाभ उठाकर अनेक राज्य स्वतंत्र हो चुके थे। इल्तुतमिश ने बदायूं, कन्नौज, बनारस, रुहेलखंड, अवध, चंदावर और तिरहुत पर पुनः अपना अधिकार स्थापित किया। विद्रोही राज्यों को कर देने के लिए विवश किया। इन राज्यों की गतिविधियों पर नियंत्रण रखने के लिए सेना भी बहाल की गई। इन सैनिक अभियानों के कारण जहां सल्तनत की स्थिति सुदृढ़ होती है, वहीं सल्तनत की सीमा भी विस्तृत होती है। दोआब पर आर्थिक और प्रशासनिक नियंत्रण भी स्थापित किया जाता है। दोआब से निपटने के पश्चात इल्तुतमिश अपना सारा ध्यान सीमांत प्रदेश की सुरक्षा पर लगाता है। इल्तुतमिश ने पश्चिमोत्तर सीमांत प्रांत की सुरक्षा की भी व्यवस्था की। इस क्षेत्र में फैले खोखरों के विद्रोह को दबाने एवं शांति व्यवस्था के लिए उसने सेना भेजी। सेना ने सियालकोट, जालंधर और नंदन पर अधिकार कर वहां शांति व्यवस्था स्थापित की। परंतु इसी अभियान के दौरान 1236 ईस्वी में इल्तुतमिश की मृत्यु हो जाती है। अब इल्तुतमिश की अन्य गतिविधियां जिसके तहत वो अपने साम्राज्य को सुदृढ़ बनाता है, उसमें सबसे पहले वह प्रशासनिक व्यवस्था को सुस्थापित करता है। इल्तुतमिश ने अपने राज्य का विस्तार कर उसे संगठित करने का प्रयास किया। इस उद्देश्य से उसने प्रचलित प्रशासनिक व्यवस्था में आवश्यक परिवर्तन किए। अब वह तुर्की राज्य का प्रशासनिक स्वरूप कुछ हद तक सैनिक व्यवस्था पर आधारित था। विजित क्षेत्रों पर सैनिक अधिकारियों की नियुक्तियां की जाती थी, जो कि राजस्व वसूलने एवं अपने इलाके में शांति सुव्यवस्था स्थापित करने के कार्य करते थे। यह व्यवस्था दोषपूर्ण थी। प्रजा का शासक से सीधा संबंध स्थापित नहीं हो पाता था, जिससे कि शासक जनता की सहानुभूति प्राप्त नहीं कर पाता था। दूसरी महत्वपूर्ण बात यह थी कि इससे महत्वाकांक्षी सैनिक अधिकारियों के विद्रोह का खतरा सदैव बना रहता था।
इस व्यवस्था में परिवर्तन लाने के लिए इल्तुतमिश ने अनेक महत्वपूर्ण उपाय किए। अब हम देखते हैं कि इल्तुतमिश ने सल्तनत की शक्ति एवं प्रतिष्ठा में वृद्धि के लिए क्या-क्या कार्य किए। सर्वप्रथम इल्तुतमिश ने सुल्तान की शक्ति एवं प्रतिष्ठा स्थापित करने का प्रयास किया। इसलिए उसने अमीरों को जो विरोधी थे उनको महत्वपूर्ण पदों से हटाकर अपने विश्वासपात्र व्यक्तियों को बहाल करने की योजना बनाई। उसने अपने विश्वासपात्र व्यक्तियों को लेकर चरगान यानी कि चालीस गुलामों का दल या चालीसा की स्थापना की। यह वफादार गुलाम अमीरों का एक समूह हुआ करता था। राज्य के महत्वपूर्ण पद इन्हें सौंप दिए गए। विरोधी अमीरों को बर्खास्त कर दिया गया, उनकी संपत्ति जब्त कर ली गई, उनमें से अनेक को मौत के घाट उतार दिया गया। इल्तुतमिश के इस कार्य ने विरोधी अमीरों पर सुल्तान का प्रभाव व आतंक कायम कर दिया। चरगान के अतिरिक्त अन्य योग्य एवं प्रशासनिक दक्षता वाले व्यक्तियों को भी योग्यता अनुसार राज्य के उच्च पद सौंप दिए गए। इस कार्य में भारतीय और विदेशी मुसलमानों में भेद नहीं किया गया। जिन इलाकों में विद्रोह व अशांति की संभावना थी, उन क्षेत्रों में तुर्की अधिकारियों एवं सैनिकों को नियुक्त किया गया। अब हम देखते हैं कि इल्तुतमिश ने इक्तादारी प्रथा का विकास किया। इल्तुतमिश का यह महत्वपूर्ण कार्य था। उसने पूरे राज्य को छोटी-छोटी इकाइयों में विभक्त कर दिया गया था। इन इकाइयों को इक्ता की संज्ञा दी गई। इनके अधिकारी इक्तादार कहलाए। इक्तादारों की विभिन्न श्रेणियां थी। बड़े इक्तादार प्रांतीय गवर्नर के रूप में कार्य करते थे। उन्हें सैनिक, पुलिस और न्यायिक अधिकार प्राप्त थे। लगान वसूली का कार्य भी वे देखते थे। छोटे इक्तादार केवल सैनिक कार्य करते थे। इक्तादारों को उनकी सेवा के बदले अपने अपने क्षेत्र में लगान वसूलने का अधिकार दिया गया था, जिसका कुछ भाग वे अपने खर्च के लिए रख सकते थे। इक्तादारी व्यवस्था ने पहले की प्रचलित सामंती व्यवस्था को समाप्त कर दिया। इक्तादारों पर केंद्र का नियंत्रण स्थापित हो गया। समय समय पर उनका स्थानांतरण भी होता था। यद्यपि इक्तादारी व्यवस्था की बाद में अनेक जो दुर्बलताएं हैं वो हमारे सामने आई, परंतु आरंभ में इस व्यवस्था द्वारा केंद्रीय शक्ति को मजबूती प्रदान करने में सहायता मिली। इल्तुतमिश ने सैनिक व्यवस्था एवं न्याय प्रणाली में भी सुधार किया। उसने शाही सेना का स्वरूप निश्चित किया। सेना में बहाली करते समय योग्य व्यक्तियों को स्थान दिया जाता था। सेना के रखरखाव और सैनिकों को अच्छा वेतन देने की व्यवस्था की गई। सेना के अधिकारियों को सेवा के बदले नगद रकम न देकर जागीर देने की प्रथा प्रारंभ हुई। हालाँकि इस जागीर व्यवस्था के परिणाम बाद में घातक निकलते हैं, परंतु तत्कालीन परिस्थितियों में इससे राज्य को सैनिकों की वफादारी प्राप्त हुई। इल्तुतमिश ने उचित न्याय के संपादन के लिए दिल्ली एवं अन्य नगरों में काजी एवं अमीर दाद नामक पदाधिकारियों की नियुक्ति की, जो कि मुकदमों का निपटार निपटारा करते थे। इसके फैसलों के विरुद्ध प्रधान काजी के पास अपील की जा सकती थी, परंतु सुल्तान ही अंतिम तथा सर्वोच्च न्यायाधीश होता था। सुल्तान न्याय की स्थापना के लिए सदैव तत्पर रहता था। अब इल्तुतमिश ने सिक्के जो कि टंका और जीतल का प्रारंभ किया और मुद्रा में सुधार किया। इल्तुतमिश पहला तुर्क शासक था जिसने शुद्ध अरबी सिक्के चलाए। इसी ने पहली बार चांदी का टंका और तांबे का जीतल प्रारंभ किया। इल्तुतमिश ने बारह ईस्वी में खलीफा से मान्यता का अधिकार पत्र प्राप्त किया। इल्तुतमिश पहला सुल्तान था जिसने अपने सिक्कों पर अरबी लिपि में अपना नाम खलीफा के प्रतिनिधि के रूप में उल्लेखित करवाया। इल्तुतमिश ने ही सल्तनत काल में सिक्कों पर टकसाली का कार्य प्रारंभ किया, यानी कि सिक्कों पर टकसाल का नाम लिखवाना शुरू करवाया। इल्तुतमिश के समय सैन्य व्यवस्था की नींव पड़ती है। सेना को हशम कल्ब या कल में कल्ब ए सुल्तानी कहा गया। बलबन के समय एक केंद्रीय सैन्य विभाग दीवान आरिज की स्थापना होती है। अब हम इल्तुतमिश के कार्यों की समीक्षा करते हैं। आरंभिक तुर्की सुल्तानों में इल्तुतमिश का महत्वपूर्ण स्थान था। उसने कुतुबुद्दीन ऐबक के अधूरे कार्यों को पूरा किया। प्रोफेसर ईश्वरी प्रसाद इल्तुतमिश को गुलाम वंश का वास्तविक संस्थापक मानते हैं। डॉक्टर आर पी त्रिपाठी का भी मत है कि भारतवर्ष में मुस्लिम प्रभुसत्ता का वास्तविक श्री गणेश उसी से होता है। उसी ने देश को एक राजधानी, स्वतंत्र राज्य, राजतंत्रीय शासन और शासक वर्ग प्रदान किया। अनेक इतिहासकारों ने इल्तुतमिश के सैनिक, प्रशासनिक एवं व्यक्तिगत गुणों की प्रशंसा की है। प्रोफेसर हबीबुल्ला के शब्दों में, ऐबक ने दिल्ली सल्तनत की सीमाओं और उसकी संप्रभुता की सिर्फ रूपरेखा बनाई। इल्तुतमिश निस्संदेह उसका पहला सुल्तान था। प्रोफेसर निज़ामी भी कहते हैं कि इल्तुतमिश की जो कार्य व्यवस्था थी वह ऐबक से सर्वश्रेष्ठ थी। उनका कहना है कि ऐबक ने दिल्ली सल्तनत की रूपरेखा के बारे में सिर्फ दिमागी आकृति बनाई, यानी कि दिमागी खाका बनाया। इल्तुतमिश ने उसे एक व्यक्तित्व, एक पद, एक प्रेरणा शक्ति, एक दिशा, एक शासक व्यवस्था और एक शासक वर्ग प्रदान किया। विषम परिस्थितियों से जूझते हुए उसने तुर्की राज्य को स्थायित्व प्रदान किया। वह एक कुशल सेनापति, वीर विजेता, दूरदर्शी एवं न्यायप्रिय शासक तथा कला व साहित्य का संरक्षक था। कला के क्षेत्र में उसकी सबसे बड़ी then Aibak के अधूरे कुतुब मीनार को पूरा करवाना था। उसके समय में दिल्ली का सांस्कृतिक विकास होता है। यह संस्कृत सांस्कृतिक केंद्र बन जाता है, जहाँ मध्य एशिया से आने वाले विद्वानों और कलाकारों को प्रश्रय मिलता है।
वास्तव में भारत में तुर्की शासन का वास्तविक संस्थापक इल्तुतमिश ही था। भारत में मुस्लिम प्रभुसत्ता का वास्तविक श्री गणेश इल्तुतमिश से ही होता है। उसने दिल्ली सल्तनत को गजनी के प्रभाव से मुक्त कर एक स्वतंत्र राज्य के रूप में स्थापित किया।